हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite YouTube channel SK education में। फ्रेंड्स, अगर आप NEET exam की तैयारी कर रहे हैं और आपका जो ड्रीम है वो एक सक्सेसफुल डॉक्टर बनने के लिए है, तो आपको सबसे पहले आपका जो NEET का एग्ज़ाम है उसकी तैयारी अच्छे से करनी होगी, अच्छे से एग्ज़ाम को क्लियर करना होगा ताकि आप बहुत ही अच्छे मार्क्स प्राप्त कर पाएँ। लेकिन कई बार स्टूडेंट्स को बुक्स का पता नहीं चल पाता है, वो टॉपिक वाइज कंसेप्ट हैं वो क्लियर नहीं कर पाते हैं। तो आज इसी वीडियो में हम जो डिस्कस करेंगे वो NEET exam की बुक्स के संबंधित है, जिसमें हम आपको कंप्लीट जानकारी बताएंगे। फ्रेंड्स, आप टॉपिक्स को कवर करने के लिए इंटरनेट की भी सहायता करते हैं, एक नहीं दो दो बुक्स भी पढ़ते हैं, टीचर्स के नोट्स भी बन पढ़ते हैं, आपके बनाए हुए सेल्फ नोट्स भी पढ़ रहे हैं। जैसे आप अपने टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं, मैं आपको ये कहूँगा कि आप बिल्कुल उसको कंटिन्यू रखें। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अभी जो आपका समय है वो बहुत कम है, क्योंकि जब भी आपका एग्ज़ाम होगा तो हो सकता है कि आपके पास बहुत कम समय मिले। तो अब जो आप घर पे लॉकडाउन पे रहते हुए अपनी स्टडी कर रहे हैं, उसमें आप एक घंटे या दो घंटे का एक छोटा सा टाइम और ऐड कर लीजिए, जिसमें आप पर डे एक मॉक टेस्ट ज़रूर कीजिए। उससे आपकी तैयारी और भी अच्छी होगी। आप जैसे आपका तीन घंटे का पेपर है तो आप कितने हावर्स में वो कंप्लीट कर पा रहे हैं, मॉक टेस्ट को कितने टाइम दे पा रहे हैं, कितने टाइम में आप उसको कंप्लीट कर पा रहे हैं, कितने क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। और जैसे ही आप सपोज कीजिए आपने दो घंटे में एग्ज़ाम कवर कर लिया, उसके बाद में आपको क्या करना है कि सेल्फ एनालिसिस करना है कि कितने क्वेश्चंस मैंने अटेम्प्ट किए हैं, कितने क्वेश्चन मेरे करेक्ट आए हैं, कितने मेरे क्वेश्चन रॉन्ग आए हैं, किस पार्ट के अंदर मैंने ज़्यादा क्वेश्चन सही किए हैं, किस पार्ट के अंदर मेरे सबसे कम क्वेश्चन अटेम्प्ट हुए हैं। इस तरह से आप एनालिसिस करेंगे और जो आपका वीक सेक्शन है, जो आपका वीक टॉपिक है, उस पर आपको दोबारा से स्टडी करना है, जो आप अपने टाइम शेड्यूल के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। अगर आपने अभी तक अपना टाइम टेबल नहीं बनाया तो मैं आपसे सबसे पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने स्टडी का टाइम टेबल ज़रूर बनाएं। सुबह के टाइम आप थोड़ा ज़्यादा समय दें, शाम के टाइम थोड़ा कम समय दें। और उसके बाद में आपको ये नहीं कि सारे दिन ही आप बैठ के पढ़ते रहें, नहीं, आपको थोड़ा योगा भी करना है, घूमना फिरना भी है, जो भी आपके मनोरंजन के साधन हैं आप उनको भी कंटिन्यू रखिए। और फ्रेंड्स, अभी जो मैं आपको एक बुक्स बता रहा हूँ उसमें भी काफ़ी अच्छे अच्छे आपके जो मॉक टेस्ट हैं वो दिए गए हैं। आप अगर उनकी तैयारी करेंगे तो और भी अच्छा रहेगा। ये NEET 12 Practice Sets 2020 के नाम से ये बुक अवेलेबल है, जिसका अगर आप ये बुक खरीदना भी चाहते हैं तो उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, आप चाहे तो वहाँ से भी ये बुक्स खरीद सकते हैं। बहुत ही अच्छी बुक्स हैं ये, काफ़ी स्टूडेंट्स इसको खरीद रहे हैं। मुझे भी अच्छी लगी, इसलिए मैंने आपको बताना भी उचित समझा। इसमें काफ़ी मॉक टेस्ट हैं, इसके अलावा भी आपको इंटरनेट पे काफ़ी बुक्स मिल जाएंगी जिसमें आप स्टडी कर सकते हैं। ये arihant पब्लिकेशन की बुक है जिसमें 12 मॉक टेस्ट दिए हुए हैं। आप इनको अच्छे से कीजिए एक बार।
इसमें टोटल 596 पेजेस हैं। पब्लिशर है जो इसका arihant पब्लिकेशन, इसका टेंथ एडिशन है जो कि इकतीस अगस्त 2019 का है। और पीछे के क्वेश्चंस को भी अच्छे से अटैम्प्ट कीजिए ताकि आप अच्छे से आपका जो कंसेप्ट है वो क्लियर है, कोई डाउट ना रहे। और आप ये नहीं कि बारह मॉक टेस्ट होने के बाद में भी आप अगर कहीं आपको ऑनलाइन या मुझे भी जैसे भी कोई लिंक मिलेगा तो मैं आपको ऑनलाइन की भी जानकारी दूंगा कि आपने जो आपका neet का एग्ज़ाम है उसके लिए आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट ज़रूर से दें, ताकि इसके, इसके लिए आपको जो आपका एग्ज़ाम फाइनल एग्ज़ाम होगा उसमें आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स ये थी एक थोड़ी सी कंप्लीट जानकारी जिसमें हमने आपको बताया कि कैसे आपको अपनी तैयारी neet के आगे कंटिन्यू रख रही है। मॉक टेस्ट ज़रूर दें, सेल्फ एनालिसिस ज़रूर करें। तो I hope friends ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक करके ज़रूर बताएं। और हाँ, आप चाहे तो अपने neet फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही बेल आइकन पे जरूर कर ली क्लिक कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से वो जानकारी प्राप्त हो जाए। Thank you very much, have a nice day.